जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Lakshya the goal पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे हड़प्पा सभ्यता के बारे में। इससे पहले मैंने इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने बात किया था हड़प्पा सभ्यता के विस्तार के बारे में, इसके नामकरण के बारे में, इसका समय कब से कब तक था, सर्वप्रथम किसने इसकी खोज की थी। अब हम बात करेंगे हड़प्पा सभ्यता से कौन-कौन से स्थल की खोज की जा चुकी है और उस स्थल से कौन-कौन से ऐसे पुरातत्व अवशेष मिले हैं जहाँ जिसके कारण वहाँ की उस सभ्यता के बारे में हमें पता चलता है, तो जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो जो सबसे पहला स्थल हमारा है वो है हड़प्पा। अब बात करें कि हमने सबसे पहले हड़प्पा स्थल को ही क्यों लिया, क्योंकि इस सभ्यता में खोजा गया जो सर्वप्रथम स्थल था तो वह हड़प्पा था और इसी के नाम से इस स्थल को हम हड़प्पा, इस सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, इसीलिए मैंने पहले लिया हड़प्पा स्थल को। अगर हम हड़प्पा स्थल की बात करें तो यह आज के पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में है। तो वहाँ पे पाकिस्तान में एक ज़िला है जिसको कहा जाता है मांटगोमरी ज़िला, वहीं पे ये स्थित है, जहाँ से कि नदी कौन सी निकलती है, रावी नदी, और रावी नदी के बाएं तट पे ये स्थल स्थित है। तो क्वेश्चंस पूछा जाता है कई बार कि हड़प्पा स्थल किस नदी के किनारे है, तो रावी नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हड़प्पा स्थल रावी नदी के किस तट पे है, तो बाएं तट पे। या फिर हड़प्पा स्थल किस जिले में है, तो पाकिस्तान के मांटगोमरी जिले में है। क्वेश्चन कभी-कभी ये पूछ दिया जाता है थोड़ा सा हट करके कि हड़प्पा टीले की सर्वप्रथम जानकारी किसको प्राप्त हुई थी। तो अगर ये बोला जाए कि हड़प्पा टीले के बारे में जानकारी सर्वप्रथम किसको प्राप्त हुई थी, तो ये हुई थी चार्ल्स मेसन को। कब? 1826 में उनको पता चला था। लेकिन अगर ये पूछा जाए कि सर्वप्रथम उत्खनन किसने किया था, तो सर्वप्रथम उत्खनन 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। तो पहली बार इसका उत्खनन दयाराम साहनी के द्वारा 1921 में किया गया था। दूसरी बार उत्खनन 1926 में किया गया था माधव स्वरूप वत्स के द्वारा, और तीसरी बार इसका उत्खनन किया गया था 1946 में मार्टिमर व्हीलर के द्वारा। तो यहाँ से क्वेश्चन दो तरीके से बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये बनता है कि हड़प्पा स्थल की खुदाई सर्वप्रथम किसने किया था या फिर किसके अध्यक्षता में हुई थी, तो दयाराम साहनी थे। लेकिन क्वेश्चन अगर ये पूछा जाए हड़प्पा स्थल की खुदाई विस्तृत रूप से सबसे पहले किसने करवाया था, तो वो थे आपके माधव स्वरूप वत्स। इन्होंने पहली बार खुदाई तो करवाई थी, लेकिन विस्तृत रूप से जो खुदाई करवाया गया था वो माधव स्वरूप वत्स के द्वारा करवाया गया था। ऐसे ही एक भाई यूपी ट्रिपल एस सी ने एक क्वेश्चन पूछ लिया था कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने हड़प्पा स्थल की खुदाई कराई थी। ऑप्शन ए दिया हुआ था दयाराम साहनी, ऑप्शन बी था माधव स्वरूप वत्स और ऑप्शन सी था मार्टिमर व्हीलर महोदय।
और ऑप्शन डी था इनमें से सभी। अधिकांश बच्चों ने क्या किया कि 1921 दयाराम साहनी सबको याद रहता है, दयाराम साहनी पर उन्होंने टिक मारा चले आए, लेकिन वो क्या था, आंसर गलत हो गया। क्यों? क्योंकि तीनों दयाराम साहनी, माधव स्वरूप वत्स और मार्टिमर व्हीलर तीनों ने ही इसकी क्या की उत्खनन करवाया है। ठीक है, तो याद रखिएगा। अगर हम हड़प्पा नगर की बात करें तो हड़प्पा नगर दो टीलों में विभाजित था, पूर्वी टीला और पश्चिमी टीला। जो पूर्वी टीला था उसको नगर टीला के नाम से जाना जाता था और पश्चिमी टीले को दुर्ग टीले के नाम से जाना जाता था। यहाँ से एक अन्नागार प्राप्त हुआ है जो कि बारह कक्षों वाला था और वो छः छः की दो पंक्तियों में क्या था, विभाजित था। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे एक हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः, छः नगार ये हो गए और फिर एक दो तीन चार पाँच छः, तो इस तरह से छः छः की दो पंक्तियों में बारह कक्षों वाले अन्नागार भी मिला है। कई बार इसके क्वेश्चंस का आप में पूछ लिया जाता है कि इसका एरिया कितना था, तो जो एरिया था वो था सत्ताईस सौ पैंतालीस वर्ग मीटर। तो याद रखिएगा जो अन्नागार प्राप्त हुआ है उसका एरिया कितना था, सत्ताईस सौ पैंतालीस वर्ग मीटर। यहाँ पे जो सामान्य आवास था उसके दक्षिण में एक कब्रिस्तान पाया गया, उस कब्रिस्तान को कहा जाता है समाधि आर थर्टी सेवन। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से समाधि आर थर्टी सेवन नामक कब्रिस्तान प्राप्त हुआ है, तो यह हुआ है हड़प्पा से ही प्राप्त किया गया है ये, ठीक है, हड़प्पा स्थल से। यहाँ से इसकी विशेषता क्या रही कि यहाँ से जो मोहरें पाई गई है वो सर्वाधिक मोहरें अभिलेख युक्त मोहरें थी। अभिलेख युक्त का अर्थ यह कि मोहरे पर कुछ ना कुछ अभिलेख या कुछ लिखा गया था, ठीक है। यहाँ से एक दो कमरों वाले बैरक भी मिला है जो शायद मजदूरों के लिए हो। जैसे आज देखते हैं कि अगर गवर्नमेंट जॉब की बात करें तो ग्रुप डी वाले जो होते हैं उनके लिए बैरक बनाए जाते हैं रेलवे की इत्यादि में देखा जाए तो। वैसे ही जो मजदूर होते हैं किसी फैक्ट्री में काम करते हैं तो उनके लिए एक बैरक बना दिया जाता है जिसमें कुछ रूम होते हैं, उसी में जाकर के वो लोग अपना निवास स्थान अपने रहते हैं वहाँ पे। तो उसी तरह से वहाँ पे भी दो कमरों वाला बैरक पाया गया है। तो ये अंदाज़ा लगाया गया कि शायद यह मजदूरों के रहने के लिए हो, ठीक है। जो पश्चिमी था उस पश्चिम में स्थित जो दुर्ग टीला था उसी को व्हीलर महोदय ने माउंट एबी कहा है, ठीक है। तो जो हड़प्पा स्थल के पश्चिम में स्थित जो दुर्ग टीला था उसको व्हीलर ने क्या कहा है, माउंट एबी कहा है। आप देखते हैं कि यहाँ से क्या-क्या मिला है और यहाँ से जो भी मैं नोट कराऊंगा इसको आप याद कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ से एक शंख का बना हुआ बैल मिला है, स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ एक पौधा मिला है। अब स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा मिला, इसका अर्थ ये बताया जा रहा है कि ये लोग भूमि को उर्वरता की देवी मानते थे। पीतल का बना हुआ इक्का मिला है, वृत्ताकार चबूतरा भी एक मिला है जो ईंटों का बना हुआ ऐसे एक वृत्ताकार चबूतरे यहाँ से मिले हैं तथा गेहूं तथा जौ के अवशेष प्राप्त हुआ है। तो क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि शंख का बना हुआ बैल कहाँ से मिला है, तो कहाँ से मिला है आपका? हड़प्पा से। या फिर गेहूं तथा जौ के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, या फिर ईंटों के वृत्ताकार चबूतरे कहाँ से प्राप्त हुआ है, या फिर किसी स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधे कहाँ से देखा गया है, कहाँ से इसका साक्ष्य मिला है, तो ये सारे साक्ष्य हड़प्पा से मिले हैं। और मैंने जितने भी आपको बताया ये सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। तभी जो मेरा टारगेट है कि पेट में आपको 99 प्लस परसेंटाइल प्राप्त कराना, और तभी हो पाएगा जब आप, मैंने आपको जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ आप उसको अच्छे से याद करते जाएंगे, ठीक है। आइए हम आते हैं अपने अगले साइट्स पे, mohenjo daro. फिर जो 1921 में तो पहले खोज हुई थी हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा की, फिर 1922 में खोज हुई थी mohenjo daro को। जो mohenjo daro है इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला, ठीक है। जो सिंधी भाषा है तो सिंधी में इसका अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला होता है। ये कहाँ पे पाया गया है? ये भी जो आपके पंजाब का, सॉरी, पाकिस्तान का जो सिंध क्षेत्र है वहाँ के लरकाना जिले में स्थित है। ये जो mohenjo daro है सिंधु नदी किनारे है, तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सिंधु घाटी सभ्यता का वह कौन सा स्थल है जो सिंधु नदी के किनारे पाया गया है, तो जो mohenjo daro है यही सिंधु नदी के किनारे पाया गया है। आप mohenjo daro नाम की एक मूवी भी आई थी ऋतिक रोशन की, आप देख सकते हैं, उसमें कुछ आपको पता चल जाएगा इसके बारे में। अब अगर बात करें कि इसकी खोज के बारे में, तो राखल दास बनर्जी ने 1922 में इसकी खोज की थी। तो हड़प्पा सभ्यता का प्रथम खोजा गया स्थल हड़प्पा ही था 1921 में, और द्वितीय जो स्थल था वो था 1922 में mohenjo daro राखल दास बनर्जी के द्वारा खोजा गया था। यहाँ की जो सबसे बड़ी विशेषता थी, यहाँ पे एक स्नानागार पाया गया था जिसको विशाल स्नानागार के नाम से जाना जाता है, जो कि ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर लंबा था, सात दशमलव जीरो एक मीटर चौड़ा था और दो दशमलव चार तीन मीटर गहरा था। इसीलिए इतना बड़ा था कि इसको स्नानागार, ये जो था ये एक प्राइवेट नहीं, एक सामूहिक स्नानागार था जो कि हमेशा धर्मानुष्ठान संबंधी स्नान के लिए था। यानी कोई धर्म संबंधी कोई पूजा पाठ करना हो तो शायद यहाँ पे लोग जाकर के स्नान करते होंगे और फिर आकर के वहाँ पे पूजा पाठ में बैठते होंगे, यानी कि सार्वजनिक स्तर पे था ये जो स्नानागार था। इसीलिए मार्शल महोदय ने इसको तत्कालीन विश्व का एक आश्चर्यजनक निर्माण बतलाया है उसके बारे में, क्योंकि अगर आप उसकी बनावट देखेंगे, चूँकि मैं यहाँ पे इसका फिगर इंक्लूड नहीं कर पाया हूँ, जब मैं इसको बोर्ड पे पढ़ाऊंगा तो इसके फिगर के साथ बताऊंगा, लेकिन अभी चूंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण पेट के लिए नहीं है, तो यूपी ट्रिपल एस सी पेट के लिए जितना महत्वपूर्ण है मैं केवल उतना ही बताऊंगा आपको, ठीक है। तो मार्शल ने, ने इसको बताया क्या कि एक आश्चर्यजनक निर्माण है क्योंकि उस तरीके से उसको बनाया गया था। क्लियर? तो क्वेश्चन पूछा जाता है, आप याद रखना। यहाँ से एक विशाल अन्नागार भी प्राप्त हुआ है जो कि mohenjo daro की सबसे बड़ी इमारत है।
क्यों? क्योंकि इसकी जो लंबाई है वो पैंतालीस दशमलव सात एक मीटर लंबा है और पंद्रह दशमलव दो मीटर चौड़ा है। जैसे आपने स्नानागार को देखा था तो वो उसकी लंबाई थी मात्र ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर उसकी लंबाई थी, लेकिन इसकी लंबाई कितनी है? पैंतालीस दशमलव सात एक मीटर लंबा। अर्थात जो अन्नागार था वो mohenjo daro की सबसे बड़ी इमारत थी। यहाँ की सड़कों की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो सड़कें थी पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण समानांतर क्या करती थी, विभाजित करती थी एक दूसरे को। ठीक है, यहाँ के शासन व्यवस्था के बारे में बात करें तो आपको पता है कि प्राचीन समय में आप शासन व्यवस्था को देखते हैं तो राजतंत्रात्मक देखते हैं, लेकिन अगर हम सिंधु घाटी सभ्यता में अगर mohenjo daro की देखें तो वहाँ की जो शासन व्यवस्था थी वो जनतंत्रात्मक थी। तो आप याद रखिएगा, क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है। और जो किले की रक्षा प्रणाली थी वो हड़प्पा के किले के समान थी। अर्थात जैसे हड़प्पा जो स्थल था तो उसमें चारों तरफ से ऐसे किले बनाए गए थे जिससे कि उसकी रक्षा किया जा सके, वैसे ही mohenjo daro में भी किले का निर्माण हुआ था जो हड़प्पा के जैसे ही था। आज चूँकि पता है कि इसे, इस सभ्यता को नगर, नगरीय सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि जैसे एक सुनियोजित नगर होता है उसके सभी तत्व दिखाई देते हैं, वैसे mohenjo daro में भी सुनियोजित नगर के सभी तत्व दिखाई देते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया है कई बार, तो आप इसको याद रखिएगा। क्लियर? अगर आप देखें इसके तो mohenjo daro जैसे कि हमने देखा था हड़प्पा सभ्यता में पूर्वी टीला और पश्चिमी टीला, वैसे ही यहाँ पे भी दो भागों में विभाजित था, लेकिन यहाँ के पश्चिमी टीले को स्तूप टीला के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि जो कुषाण शासक थे वहाँ पे एक स्तूप का निर्माण करवाया गया था कुषाण शासकों के द्वारा, इसीलिए पश्चिमी टीले को स्तूप टीला के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप में कि mohenjo daro के किस स्थल के पश्चिमी टीले को स्तूप टीला के नाम से जाना जाता है, तो कौन सा था आपका वो? जो आपका mohenjo daro का जो पश्चिमी टीला है उसी को स्तूप टीला के नाम से जाना जाता है। क्यों स्तूप टीला कहा जाता है? क्योंकि कुषाण शासकों ने यहाँ पे एक स्तूप का निर्माण करवाया था। क्लियर? आप देखते हैं कि यहाँ से कौन-कौन से अवशेष मिले हैं जहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो एक महाविद्यालय भवन का यहाँ से साक्ष्य मिला है। एक कांस्य की नृत्यरत नारी की मूर्ति, अर्थात एक लड़की की मूर्ति मिली है, एक स्त्री की मूर्ति मिली है जो कि जैसा लगता है कि डांस कर रही हो, अर्थात डांसिंग गर्ल की मूर्ति कहाँ से मिली है? तो वो मिली है आपकी mohenjo daro से। एक योगी की मूर्ति मिली है। मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ की मूर्ति, जिसको उस समय के बारे में शिव समझ सकते हैं, जैसे हम भगवान शिव हैं वैसे भगवान शंकर हैं, वैसे वहाँ पे भी पशुपतिनाथ की एक मूर्ति मिली है जो कि मुद्रा पे क्या है, अंकित है। ठीक है। कुंभकारों के छह भट्ठे मिले हैं। छह भट्ठे कहाँ से मिले हैं? mohenjo daro से मिले। सूती कपड़ा, ये बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सूती कपड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो ये आपका mohenjo daro से मिला है। हाथी का कपाल खंड हो गया। गले हुए तांबे के ढेर, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, गले हुए तांबे के ढेर कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कहाँ से मिला? mohenjo daro से। सीपी की बनी हुई पटरी, अंतिम स्तर पर बिखरे हुए एवं कुएं से प्राप्त नरकंकाल, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कई बार अभी तक अगर मैं देखा प्रीवियस ईयर पेपर तो कम से कम दस बार से ज़्यादा ऐसा हुआ है जो पूछा गया है कि कुएं से प्राप्त नरकंकाल कहाँ से प्राप्त किया गया, कहाँ से साक्ष्य मिला है, तो वो कहाँ पे है आपका mohenjo daro हो गया। घोड़े के दांत एवं गीली मिट्टी पर कपड़े के साक्ष्य की भी प्राप्ति हुई है, ये भी महत्वपूर्ण है। लेकिन खासतौर पर अभी तक मैंने जब देखा है तो पीसीएस लेवल पे ही ये पूछा गया है, लेकिन हो सकता है पीसीएस लेवल पे आज से चार पाँच साल से पूछा जा रहा है तो आपके UPSSSC pet में भी पूछा जा सके। तो घोड़े के दांत के साक्ष्य और गीली मिट्टी पर कपड़े के साक्ष्य कहाँ से मिले, तो mohenjo daro से ही मिले हैं। क्लियर। जो हमारा अगला स्थल है वो है आपका चन्हुदड़ो। इसकी खोज कब हुई थी? इसकी खोज हुई थी 1931 में। किसने किया था? एम जी मजूमदार ने किया था। आप इसका डेट भले ही ना याद रखें, लेकिन इसकी खोज किसने किया था, उत्खननकर्ता का नाम जरूर याद रखें। चन्हुदड़ो किसने किया था? एम जी मजूमदार ने। वैसे अगर हड़प्पा सभ्यता की बात किया तो किसने किया था, आपको याद रहना चाहिए, दयाराम साहनी ने किया था। और वैसे ही मैं बात करूँ mohenjo daro की खोज किसने किया था, तो राखलदास बनर्जी ने किया था, तो आपको याद रहना चाहिए। ठीक है, तो खोज किया था 1931 में एम जी मजूमदार ने, लेकिन उत्खनन किसने किया था? 1935 में मैंके के द्वारा इसका उत्खनन किया गया था। ये कहाँ पे है, इस स्थल की बात करते हैं तो जो mohenjo daro से 80 मील दक्षिण में स्थित है। ठीक है, जो चन्हुदड़ो है कहाँ पे है? mohenjo daro से 80 मील दक्षिण में स्थित, वहीं पाकिस्तान क्षेत्र की बात करते हैं तो है। यहाँ से झोकर और झांगर संस्कृति के भी अवशेष मिले हैं। यहाँ के निवासी कुशल कारीगर थे। अगर यहाँ के निवासी कुशल कारीगर थे मतलब कि यहाँ पे कोई ना कोई फैक्ट्री रही होगी। अगर फैक्ट्री होगी तभी तो कुशल कारीगर थे। और जब फैक्ट्री होगी तो यहाँ पे वस्तुओं का निर्माण भी हो रहा होगा। तो आइए देखते हैं क्या है। कुशल कारीगर थे, इस बात की पुष्टि कैसे होती है? क्योंकि यहाँ पे मनके, सीप, अस्थि तथा मुद्रा बनाने का प्रमुख केंद्र था। और केंद्र था यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे कारखाना था। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पे फैक्ट्री रहा होगा तभी यहाँ पे कुशल कारीगर थे। तो यहाँ पे क्या क्या मिले हैं? यहाँ पे यहाँ पे मिला है अलंकृत हाथी के साक्ष्य मिले हैं, खिलौने के साक्ष्य मिले हैं, कुत्ते के द्वारा बिल्ली का पीछा करते हुए पर चिन्ह मिले हैं। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा जा चुका है कि कुत्ते के द्वारा बिल्ली का पीछा करते हुए पर चिन्ह कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो ये कहाँ से हुआ है? आपका चन्हुदड़ो से ही मिला है। ठीक है, तथा जब यहाँ पे फैक्ट्री था, यहाँ पे कुशल कारीगर थे, तो वहाँ के लोग वहाँ फैक्ट्री में काम करते होंगे तो उनको पैसे मिलते होंगे। आप पैसे मिलेंगे तो जो उनकी वाइफ होंगे वो सोचेंगे हम ज़्यादा सजे सवरे, है ना। तो, तो वहाँ पे क्या होता था, इसलिए वहाँ पे लिपस्टिक के भी साक्ष्य मिले, क्योंकि सबसे पहले महिलाएं कुछ और करें ना करें लिपस्टिक जरूर लगाएंगी लगाएंगे, क्योंकि वो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है उनके लिए, राइट। तो इसलिए लिपस्टिक के भी साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो चन्हुदड़ो से मिले हैं, तो आपको याद रखिएगा। ठीक है, यह एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ से कि वक्राकार ईंट मिले हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सिंधु घाटी सभ्यता का वह कौन सा स्थल है जो यहाँ से कि वक्राकार ईंटें मिली हैं, तो वह आपका है चन्हुदड़ो।
यहाँ पर किसी भी प्रकार के दुर्ग का अस्तित्व नहीं है, ठीक है, तो आप ये याद रखिएगा। यहाँ से अवशेष क्या क्या मिले मैंने आपको बता ही दिया। जो हमारा नेक्स्ट स्थल है वो है हमारा लोथल। अगर हम लोथल की बात करें तो लोथल कहाँ पे है, स्थान देखें तो लोथल जो है वर्तमान में भारत के अंदर है। <clears throat> कहाँ पे? गुजरात में अहमदाबाद जिले में है। वहाँ से एक दक्षिण में एक ग्राम है जो कि सागरवाला गांव है, वहीं पे भोगवा नदी के तट पे है। तो कई बार पूछा जा चुका है कि लोथल किस नदी के किनारे है, तो लोथल भोगवा नदी के किनारे है, आप ये याद रखिएगा, कई बार पूछा जा चुका है। इसके खोज के बारे में बात करें तो इसका खोज किसने किया था, तो डॉक्टर एस आर राव ने उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी खोज की थी। किसने? डॉक्टर एस आर राव ने इसकी खोज की थी उन्नीस सौ सत्तावन में। लोथल की सबसे बड़ी खासियत क्या है? यहाँ पे बंदरगाह का पाया जाना, ठीक है, क्योंकि सागर तट के किनारे स्थित था गुजरात में, तो इसलिए यहाँ पे बंदरगाह भी पाया जाता है। और पश्चिमी एशिया से व्यापार का प्रमुख केंद्र भी था ये। पश्चिमी एशिया से जो व्यापार होता था उस समय लोथल से ही होता था। लोथल से एक ऐसा मकान मिला है जिसका दरवाज़ा गली में ना खुल करके सड़क की ओर खुलता था। जैसे होता क्या था कि उस समय जो घर बने हुए थे, मान लीजिए कि ये हो गया आपका, एक ऐसे बना, फिर एक ऐसे बना, ये मुख्य सड़क हो गई, ये गली हो गया। अब सबके दरवाजे इधर खुलेंगे, गली में खुलेंगे। लेकिन लोथल से एक ऐसा मकान मिला है जिसका दरवाज़ा गली में ना खुल करके मुख्य सड़क की तरफ खुलता था, ठीक है। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा गया है कई बार कि वह कौन सा स्थल है जहां से एक मकान का दरवाज़ा गली में ना खुल करके सड़क की ओर खुलता था, ऐसा साक्ष्य प्राप्त हुआ है तो लोथल से प्राप्त हुआ है, ठीक है। देखते हैं अगला, उत्खननों से लोथल की जो नगर योजना अन्य भौतिक वस्तुएं प्रकाश में आई है उनमें लोथल एक लघु हड़प्पा या mohenjo daro नगर प्रतीत होता है। यानी जब इसकी खोज की गई तो इसमें जैसे हड़प्पा और mohenjo daro नगर जैसे मिला था, जिस तरह से उनकी बनावट थी, कुछ इसी प्रकार से यहाँ पे भी इसकी भी बनावट देखने में पता चला है। तो इसलिए इसको लघु हड़प्पा या mohenjo daro जैसा प्रतीत होता है देखने में। यहाँ से फारस की सॉरी यहाँ से फारस की मुद्रा या सील और पक्के रंग में रंगे हुए पात्र पात्रों को उपलब्धि उपलब्धि से स्पष्ट है कि लोथल सिंधु घाटी सभ्यता काल में सामुद्रिक व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र था। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ से बंदरगाह मिला है। अब जब यहाँ से बंदरगाह की प्राप्ति हुई है तो यानी कि यहाँ पे समुद्रिक व्यापार भी होता होगा, और जब व्यापार होगा तो विदेशी मुद्रा मिलेगा कहाँ पे? यहीं पे लोथल में ही तो मिलेगा ना। तो इस तरह से जो फारस की यहाँ से मुद्रा मिला है तो इस इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि यह उस समय सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र रहा होगा। क्लियर?
अगर हम बात तो लोथल में लोथल में जो गढ़ी और नगर दोनों थे, दोनों ही रक्षा प्राचीर से घिरे घिरे हुए थे, यानी कि हर जगह दोनों जगह क्या था, ऐसे बाउंड्री बनाई गई थी। इस नगर के उत्तर में जो था एक मार्केट था और दक्षिण में औद्योगिक क्षेत्र था। यह भी जो था एक औद्योगिक केंद्र था। तो उत्तर में क्या था, <coughs> सॉरी, उत्तर में बाजार था और दक्षिण में औद्योगिक केंद्र था। यहाँ के बाजार में जो थे शंख के कार्य करने वाले कारीगर मिले हैं और जो उसमें तांबे का उपयोग अधिक होता था तो इसलिए ताम्र कर्मियों के कारखाने भी यहाँ से मिले हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि शंख के कार्य करने वाले, शंख का कार्य करने वाले दस्तकारों या फिर ताम्र कर्मियों के कारखाने कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो आपके प्राप्त हुए हैं लोथल से। क्लियर। अब लोथल क्या था, एक व्यापारिक, सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र था, तो वहाँ पे बंदरगाह भी होगा, तो यहाँ पे क्या था, एक डॉकयार्ड भी मिला है जो कि पक्की ईंटों के एक तालाब जैसा घेरा था, वहीं से होता था। यहाँ से प्राप्त अवशेष की बात करें तो क्या क्या होगा, जो सर्वप्रथम क्या है, बंदरगाह मिला है। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में बंदरगाह किस स्थल से मिला है, बंदरगाह के साक्ष्य किस स्थल से देखने को मिलते हैं, तो लोथल से मिलते हैं। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फिर है कि धान और बाजरे का साक्ष्य मिला है, फारस की मुहर मिली है। जब यहाँ पे बंदरगाह था, व्यापारिक केंद्र था, तो विदेशी मुद्रा मिलेगी ही मिलेगी, तो फारस की मुहर कहाँ से मिली है, यहाँ से मिली है। घोड़े की लघु मृण मूर्तियाँ मिली है और तीन युगल समाधियाँ मिली है। तीन युगल समाधियाँ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप यहाँ पे क्या क्या याद रखना, एक याद रखना बंदरगाह और एक याद रखना तीन युगल समाधियाँ और घोड़े की लघु मृण मूर्तियाँ, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और फारस की मोहर तो याद ही रहेगी क्योंकि यहीं बंदरगाह तो यहीं पे तो मिलने के चांसेज हैं, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं थोड़ा सा एक दूसरे से कोरिलेट करके। यहाँ के अगर सर, सर्वाधिक प्रसिद्ध उपलब्धि की बात करें तो वही हड़प्पाकालीन बंदरगाह था और उसके अतिरिक्त क्या था, तो मृदभांड मिले हैं यहाँ से, उपकरण मिले हैं, मुहरें मिली हैं, वाट एवं माप तथा पाषाण उपकरण। पाषाण उपकरण क्या है ना, पत्थर के जो उपकरण थे वो सब मिले हैं, तो आप याद रखिएगा। माप के साक्ष्य, वाट एवं माप के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो लोथल से ही मिले हैं, मुहरें यहाँ से मिले हैं, उपकरण मिले हैं। क्लियर। नेक्स्ट साइट है वो है आपका कालीबंगा। कालीबंगा की बात करें तो यह वर्तमान में भारत में ही है। कहाँ पे है, यह राजस्थान के गंगानगर जिले में है। ठीक है, अगर इसकी खोज की बात करें तो इसका खोज उन्नीस सौ तिरपन में ए घोष के द्वारा किया गया था। तो ये महत्वपूर्ण है चूंकि भारत में है, राजस्थान में, तो इसलिए महत्वपूर्ण है। किसने खोज किया था, ए घोष ने किया था। कब किया था, उन्नीस सौ तिरपन में किया था। यहाँ पे जो सबसे महत्वपूर्ण साक्ष्य मिला है वो मिला हुआ जूते हुए खेत के साक्ष्य। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि जूते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो वो आपके कहाँ से मिले हैं, कालीबंगा से मिला है। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, जो कि प्राक सैंधव संस्कृति अर्थात पूर्व सैंधव संस्कृति के सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। ठीक है, कालीबंगा में किलेबंद पश्चिमी टीले के दो पृथक पृथक किंतु परस्पर संबद्ध खंड हैं। एक संभवतः जनसंख्या के विशिष्ट वर्ग के निवास के लिए और दूसरा अनेक ऊंचे चबूतरों के लिए, जिसके शिखर हवन कुंडों के अस्तित्व का साक्ष्य मिलता है। यहाँ से क्या मिला है, अब जो ऊपर में बताया बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है पेट के लिए, जो सबसे महत्वपूर्ण है यहाँ से हवन कुंडों के अस्तित्व के साक्ष्य मिलते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि हवन कुंडों के अस्तित्व के साक्ष्य कहाँ से मिलता है, तो वो मिलता है आपका कहाँ से, कालीबंगा से। और इस स्थल के पश्चिम में क्या है, कब्रिस्तान भी पाया गया है। तो कालीबंगा के पश्चिम में क्या है, कब्रिस्तान है। अगर इसकी बात करें तो कालीबंगा की जो पूर्वी टीले की जो योजना है mohenjo daro की योजना से मिलती जुलती है, लेकिन बस अंतर क्या है, जो कालीबंगा के घर हैं वो कच्ची ईंटों के हैं, लेकिन जो वही जो mohenjo daro के हैं वो पक्की ईंटों के। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे कालीबंगा के घर कच्ची ईंटों के बने थे, लेकिन वही mohenjo daro के घर पक्की ईंटों के थे। यानी कि दोनों की बनावट तो एक जैसी मिली है, लेकिन अंतर क्या है कि वो कच्ची ईंटों के और mohenjo daro के पक्की ईंटों के थे। यहाँ पे जल निकास प्रणाली की कोई साक्ष्य नहीं मिलता है। जैसे कि हमें पता है कि हड़प्पा सभ्यता को जाना जाता है उसके जल निकास प्रणाली के लिए, नगर नियोजन के लिए, लेकिन कालीबंगा एक ऐसा, ऐसा स्थल है जहाँ से कि जल निकास प्रणाली के साक्ष्य नहीं मिले हैं। ठीक है, ये एक इकलौता ऐसा स्थल नहीं, इसके आगे भी अभी देखेंगे एक दो ऐसे और स्थल मिले जहाँ पे जल निकास प्रणाली के साक्ष्य नहीं थे। ठीक है, यहाँ पे फिर क्या, प्राक हड़प्पा एवं हड़प्पा कालीन संस्कृति का अवशेष मिला था कि हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा कालीन संस्कृति दोनों के साक्ष्य यहाँ से मिलते हैं, अवशेष मिले हैं। तो प्राप्त अवशेष क्या क्या मिले हैं इसके बारे में जरा देख लेते हैं। तो पहले तो आपको पता है कि मुहरें हर जगह से मिली हैं, लेकिन कालीबंगा एक ऐसा स्थल है जहाँ से कि बेलनाकार मुहरें प्राप्त हुई हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि बेलनाकार मुहरें कहाँ से प्राप्त हुई हैं, तो वो हुई है आपके कहाँ से, कालीबंगा से। हल के निशान मिले हैं, जब हल के निशान मिलेंगे तो जुते हुए हल के साक्ष्य भी मिलेंगे, खेत के साक्ष्य भी मिलेंगे। ईंटों से निर्मित चबूतरे का साक्ष्य मिला है, हवन कुंड या अग्निकुंड के साक्ष्य मिला है, अन्नागार का साक्ष्य मिला है, अलंकृत ईंटों का प्रयोग हुआ है और घरों के निर्माण में कच्ची ईंटों का प्रयोग हुआ है। और एक महत्वपूर्ण है वो क्या है, युगल तथा प्रतीकात्मक समाधियाँ इत्यादि मिली हैं। अगर उस समय देखा जाए, जैसे कि इस समय अपने अपने धर्म के अनुसार, जैसे हिंदू धर्म के अनुसार दाह संस्कार होता है, मुस्लिम धर्म में अगर देखा जाए तो वहाँ पे उनको दफनाया जाता है, वैसे ही वहाँ पे भी देखा जाए तो वहाँ पे जो शव की अंतिम क्रिया होती थी वहाँ पे तीन विधियाँ मिली है। एक मिली है पूर्ण समाधिकरण, एक मिली है आंशिक समाधिकरण और तीसरा मिला है दाह संस्कार। तो पूछा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से अंत्येष्टि संस्कार हेतु तो तीन विधियाँ मिली हैं, तो वो है आपकी कालीबंगा। नेक्स्ट आपका है बनावली, ये भी महत्वपूर्ण है आपका, क्यों? क्योंकि बनावली का अगर हम साक्ष्य देखें तो बनावली आपका भारत में ही है, कहाँ पे? हिसार हरियाणा में। इसकी खोज किसने किया था? 1973 में इसकी खोज हुई थी आर एस बिष्ट के द्वारा। यहाँ पे भी कालीबंगा की तरह, जैसे कालीबंगा में हड़प्पा कालीन और प्राक हड़प्पा दोनों के साक्ष्य मिलते हैं, वैसे ही कालीबंगा में भी प्राक हड़प्पा तथा हड़प्पा कालीन दोनों के ही साक्ष्य मिलते हैं। क्लियर? जैसे कालीबंगा में हमने क्या देखा था कि जल निकास प्रणाली का अभाव था, वैसे ही आपकी यहाँ पे भी क्या है, जल निकास प्रणाली का क्या है, अभाव है। कहाँ पे? बनावली में। यहाँ से क्या क्या मिले हैं साक्ष्य, इसको देखते हैं। सिंधुकालीन मिट्टी के उत्कृष्ट बर्तन, अर्थात मिट्टी के बर्तन कहाँ से मिले हैं, वो भी अच्छी तरीके के मिट्टी के बर्तन कहाँ से मिले हैं, तो बनावली से मिले हैं। सेलखड़ी की, ये सीलखड़ी नहीं सेलखड़ी है, इसको आप सही कर लेना। सेलखड़ी की अनेक मुहरें मिली हैं। सिंधु सभ्यताकालीन विशिष्ट लिपि से युक्त मिट्टी की पकाई गई मुहरें मिली हैं, यानी कि यहाँ से मिट्टी की पकाई गई ऐसी मुहरें मिली हैं जिसपे कि सिंधु सभ्यता की लिपि क्या थी उसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, और यहाँ पे अवशेष के रूप में क्या क्या है, खिलौने के रूप में हल की आकृति, यानी एक हल मिला है जो कि खिलौने के लिए यूज किया जाता था, उसके साक्ष्य मिला है। तिल का साक्ष्य मिला है, महत्वपूर्ण है। सरसों का ढेर का साक्ष्य मिला है यहाँ से। ठीक है, अच्छे किस्म के जौ के साक्ष्य मिले हैं। जैसे कि आपने हड़प्पा से पढ़ा था कि जौ के साक्ष्य मिलते हैं, लेकिन अच्छे किस्म के जौ का साक्ष्य कहाँ से मिलता है, तो वो मिलता है आपका बनावली से। सड़क के साक्ष्य मिलते हैं, नालियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, मनके प्राप्त हुए, मातृदेवी की लघु मृण मूर्तियाँ प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है कि मातृदेवी की लघु मृण मूर्तियाँ कहाँ से मिला है, तो मिला है आपका बनावली से। मनुष्यों एवं पशुओं की मूर्तियाँ मिली हैं, सेलखड़ी एवं पकाई मिट्टी की मोहरें मिली हैं यहाँ से। ठीक है, तो आप इसको याद एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं क्या क्या मिला है। एक हल मिला है जो कि खिलौने के रूप में इस्तेमाल होता था, उसका साक्ष्य मिला था। तेल तिल का साक्ष्य मिलता है, सरसों के ढेर का साक्ष्य है, अच्छे किस्म का जौ मिला है, सड़क नालियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, मनके प्राप्त हुए, मातृदेवी की लघु लघु मृण मूर्तियाँ प्राप्त हुई है, मनुष्यों एवं पशुओं की मूर्तियाँ मिली हैं, तथा सेलखड़ी एवं सेलखड़ी की पकाई मिट्टी की मोहरें मिली है। क्लियर। अब नेक्स्ट तो हमारा है स्थल जो है वो है सुरकोटदा। तो सुरकोटदा कहाँ पे है? ये भी भारत में ही है। भारत में कहाँ पे? गुजरात जिले में, गुजरात सॉरी गुजरात राज्य के कच्छ जिले में है ये। इसकी खोज किसने किया था? 1964 में जगपत जोशी ने इसके बारे में बताया था। ठीक है, सुरकोटदा की अगर बात करें तो इसकी एक विशेषता क्या है, यहाँ से सैंधव संस्कृति के पतन काल के साक्ष्य मिलते हैं, यानी कि सैंधव संस्कृति का पतन कैसे हुआ था उसका अगर साक्ष्य पूछा जाए कहाँ से मिला है, तो आपका सुरकोटदा से मिला है। यहाँ से और अवशेष क्या क्या हुए, जो प्रमुख अवशेष है, घोड़े की अस्थियाँ, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये आपके आईएएस से लेकर के नीचे हम सबसे पहले आईएएस में पूछा गया था, फिर पीसीएस में पूछा गया, और अब जितने भी वनडे एग्जाम हो रहे हैं सब में पूछा जा रहा है कि घोड़े की अस्थियों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो ये सुरकोटदा से मिला है। सुरकोटदा कहाँ पे है, तो ये भारत के गुजरात के कच्छ जिले में है। ठीक है, और एक विशेष प्रकार का कब्रगाह भी मिला है, ठीक है। तो घोड़े की अस्थियाँ ये बहुत महत्वपूर्ण, इसको आप जरूर याद रखना। जो हमारा नेक्स्ट स्थल है वो क्या है? रंगपुर है। रंगपुर कहाँ है? ये भी अहमदाबाद जिले में है। अहमदाबाद जिला कहाँ पे? तो गुजरात में, पता है आपको। खोज किसने किया था? 1931 में इसकी खोज हुई थी एम एस वत्स के द्वारा, लेकिन उत्खनन किसने करवाया था? एस आर राव ने करवाया था उन्नीस सौ तिरपन में। यानी कि खोज किया था एम एस वत्स ने और उत्खनन करवाया था एस आर राव ने, कब? उन्नीस सौ तिरपन में। यहाँ से क्या क्या अवशेष प्राप्त हुए हैं? यहाँ से पहला हुआ है धान की भूसी के ढेर, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा जा चुका है कि धान की भूसी के ढेर कहाँ से मिले हैं, तो ये मिले हैं आपके कहाँ से बताएंगे? रंगपुर से, ठीक है। कच्चे ईंटों के दुर्ग मिले हैं, क्लियर। मृद भांड मिला है, <clears throat> पत्थर के फलक मिले हैं, तो आप ये याद रखिएगा। लेकिन जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो क्या है आपकी धान की भूसी के ढेर, सबसे ज़्यादा पूछा जा चुका है ये, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा साइट है वो है आपका कोट दीजी। कोट दीजी कहाँ पे है? सिंध प्रांत में, सिंध प्रांत यानी पाकिस्तान के खैरपुर में है ये, ठीक है। खोज की बात करें तो इसका खोज किया था ध्रुवे महोदय ने 1935 में, लेकिन उत्खनन किसने करवाया था? 1955 में कराया था फजल अहमद खान ने। तो यहाँ पे बस आप यहाँ पे स्थान याद करना कि स्थान कहाँ पे है, ये किसने खोज किया था, कब कराया था, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, इस क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं, लेकिन तब भी थोड़ा बहुत माइंड में इतना रखना कि अगर ऑप्शन दे रहे तो आपको याद आ जाए, ठीक है। अवशेष की बात करें, मुख्य अवशेष क्या क्या है? तो वाराग्र मिला है, कांच की कांस्य की चूड़ियाँ मिले हैं, धातु के उपकरण तथा हथियार मिले हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कांच की चूड़ियाँ। कांच की चूड़ियाँ कई बार पूछा जा चुका है, तो कहाँ से मिला है? कोट दीजी से मिला है। जो हमारा नेक्स्ट साइट है वो है आपका धौलावीरा। धौलावीरा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इस समय काफ़ी ज़्यादा पिछले दो साल से चर्चा के विषय बना हुआ है, तो इसको आप बहुत अच्छे से याद रखना। ये कहाँ पे है? गुजरात के कच्छ जिले में है, ठीक है। वहाँ पे एक साधारण गांव है जिसको धौलावीरा आज कहा जाता है, क्लियर। खोज किसने किया था? उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में किया था, आर एस बिष्ट के द्वारा इसकी खोज किया गया था। अगर धौलावीरा को देखें तो वर्तमान भारत में खोजे गए हड़प्पा कालीन जो नगर है उसमें से दो विशाल नगरों में से एक है। यानी कि आपको पता है कि जब इसकी खोज हुई थी तो भारत पाकिस्तान एक था, अलग नहीं थे, लेकिन बाद में क्या हुआ, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद क्या हुआ, पाकिस्तान एक अलग देश बन गया, भारत एक अलग देश बन गया। तो इस, इस तरह से जो बड़े बड़े स्थल थे वो सब कहाँ चले गए, पाकिस्तान में चले गए। तो भारत में कोई बहुत बड़ा स्थल नहीं था। लेकिन फिर जब धौलावीरा की खोज हुई तो एक बड़े स्थल की खोज हुई। तो यही कह रहा है यहाँ पे कि जो वर्तमान भारत में जो दो सबसे विशाल है भारत के, उसमें से एक कौन सा है, धौलावीरा है, और दूसरा विशाल नगर कौन सा है, Rakhigarhi है। तो आप याद रखना कि भारत के सबसे दो विशाल सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल कौन से हैं, तो सबसे धौलावीरा है और फिर उसके बाद Rakhigarhi है। लेकिन अगर भारतीय उपमहाद्वीप की बात करें, मैंने केवल भारत की बात की तो दो थे, लेकिन अगर उपमहा भारतीय उपमहाद्वीप की बात करें तो चार विशालतम नगर है। कौन कौन सा? सबसे पहले आपका है mohenjo daro, फिर है हड़प्पा, और फिर बहावलपुर में गनेरीवाल जो है, ये तीनों के तीनों पाकिस्तान क्षेत्र में है ये, और उसके बाद धौलावीरा जो है, ठीक है।
अगर बात करते हैं यहाँ पे धौलावीरा में अभी कुछ ही समय पूर्व की की गई खुदाई से एक अन्य विशाल एवं भव्य हड़प्पाकालीन नगर का अवशेष मिले हैं। इस नगर के विशालतम का पता व्यापक दुर्गबंदी या सुरक्षा व्यवस्था से युक्त प्रभावशाली नगर योजना, सुंदर जल प्रणाली तथा एक हजार वर्ष अधिक समय तक अस्थायी रहने वाले क्रमिक बस्तियों के एक लंबे चरण से लगाया जा सकता है। कहने का अर्थ यही है कि इसके बारे में अगर पता करना हो तो मैं ऐसे ही पता कर सकते हैं कि एक हज़ार साल से ज़्यादा वर्षों तक क्या था, एक अस्थायी निवास रहने का स्थान था ये। इसकी जो नगर योजना थी बहुत ही बेहतर थी। यहाँ की जल निकास प्रणाली थी जो कि बहुत बेहतर थी। तो इस तरह से पता लगाया जा सकता है कि कितना बेहतर स्थल रहा होगा। क्लियर। धौलावीरा में ऐसे अनेक विशेषताएं पाई गई हैं जो कि अन्य किसी भी हड़प्पा स्थल से नहीं पाई गई है। जैसे कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि जो भी सिंधु घाटी सभ्यता के जो स्थल थे वो सब दो भागों में विभाजित थी, लेकिन धौलावीरा एक ऐसा स्थल था जो कि दो नहीं बल्कि तीन भागों में विभाजित था। तो आप याद रखिएगा, कई बार पूछा जा चुका है कि सिंधु घाटी सभ्यता का वह कौन सा स्थल है जो कि तीन भागों में विभाजित है, वह है आपका धौलावीरा। ठीक है, जिसमें से जो दो भाग थे वो आयताकार दुर्ग अर्थात बंदी या प्राचीर और पूरी तरह से सुरक्षित थे। ऐसी नगर योजना हड़प्पा कालीन नगरों में देखने को नहीं मिलती, यानी कि जो अन्य हड़प्पा कालीन नगर है वहाँ पे देखने को ऐसी योजना नहीं मिलती है। यहाँ की जनसंख्या की बात करें तो लगभग बीस हज़ार यहाँ की जनसंख्या थी, जो किसी, किसी भी सिंधु घाटी सभ्यता कालीन नगर में कहीं भी अन्यत्र परकोटेदार अथवा परकोटे रहित भागों से जोड़ते हुए समान परिधीय क्षेत्र की व्यवस्था नहीं मिलती है। परकोटे का अर्थ होता है कि इसके चारों तरफ से ऐसे एक तरह से घेरा हुआ, ठीक है, जिससे कि सुरक्षा इसकी और ज़्यादा बेहतर हो। ठीक है, तो बाकी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है कि इसे मध्य नगर या मध्यमा केवल धौलावीरा में ही पाया गया है, तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं, इसलिए इसके बारे में आपको नहीं बताऊंगा। ठीक है, तो इस तरह से जितने भी आपके लिए महत्वपूर्ण थे UPSSSC pet के माध्यम से मैंने वो सब आपको बता दिया है। तो मैं आशा करता हूँ मैंने आपको आज जो भी बताया आपको समझ में आया होगा। यदि कहीं कोई प्रॉब्लम होगी जहाँ की आपको ना समझ में आ रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में जा कर के पूछ सकते हैं। मैं अगले वीडियो में या फिर अलग से उसके लिए वीडियो बना करके आपका ज़रूर सहयोग करूँगा, जिससे कि आप जो हमारा टारगेट है 99 प्लस परसेंटाइल आप उसको प्राप्त कर सकें। यदि आप इस पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं, पीडीएफ को लेना चाहते हैं, तो आप हमारे पीडीएफ को भी ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको हमारे टेलीग्राम पे जाना होगा। टेलीग्राम का लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में नीचे उसका लिंक डाल दूंगा, आप वहां से जाकर के हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से हमारे सारे आने वाले वीडियो के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।